हेलो स्टूडेंट, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब? आप सबके लिए क्लास-10th का एक और वीडियो। इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके चैप्टर नंबर 6 की। चैप्टर नंबर 6 पर एक वीडियो पहले से बन चुका है। एक्सरसाइज 6.1 के क्वेश्चन हमने सारे समझे हैं और आज हम एक्सरसाइज 6.2 पर बात करेंगे, उसके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और उस एक्सरसाइज में जो हमारा एक फार्मूला है जिसका यूज़ होना है, जो और, और भी कॉन्सेप्ट हैं उनके बारे में हम समझेंगे। तो आइए देखते हैं एक्सरसाइज 6.2। और आपसे एक रिक्वेस्ट है हमारी कि जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का जो सिंबल होता है उसको भी प्रेस कर लें, ताकि जैसे हम यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करें आप तक तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाए कि यूट्यूब पर वीडियो अपलोड हो चुका है। ठीक है, और वीडियो को देखने के बाद लाइक कर दिया करो भाई, लाइक वाला ऑप्शन रहता है उस पर ना, इतने लोग आप देखते हो लेकिन लाइक नहीं करते हो कोई भी। ठीक है, तो चीज़ों को समझो, आप भी अभी नए हो पता है हमें, लेकिन चीज़ों को सीखो, इन चीज़ों को भी सीखो। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 6.2 के जो कॉन्सेप्ट है हमारे कि इस एक्सरसाइज में हमें क्या-क्या कॉन्सेप्ट मिलेगा। तो सबसे पहली चीज़ हमारी होगी distance between two point in a Cartesian plane. Cartesian plane मतलब कार्तीय तल। ठीक है, डिस्टेंस दूरी, बिटवीन बीच में, टू पॉइंट दो बिंदुओं के इन में। ठीक है, कह रहे हैं कार्तीय तल में दो बिंदुओं के बीच की दूरी। ठीक है, जैसे हमें कोई दो पॉइंट दे दिया जाएगा, जैसे मान लो ए हो गया और बी हो गया, ए के कोऑर्डिनेट कुछ हो गए और बी के कोऑर्डिनेट कुछ दे दिए गए हमें। ठीक है, बोलेगा इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी बताओ, यानी ए बी की वैल्यू पूछेगा हमसे। तो भाई अब ऐसे या तो इनको हम कार्टेशियन प्लेन में दर्शाएं बिंदुओं को, फिर इनके बीच में देखें कितने डिस्टेंस है, तब तो जाकर हम इस चीज़ का आंसर दे पाएंगे। लेकिन बिना इसको कार्टेशियन प्लेन में दर्शाए बिना हम कैसे इस बात का जवाब दे पाएंगे, आइए इस बात को समझते हैं। तो एक छोटा सा फार्मूले का डेरिवेशन समझते हैं कि कैसे फार्मूला आएगा, कैसे कॉन्सेप्ट है हमारा, और फिर उसके बाद में इसके प्रश्नों को हम हल करेंगे। तो मान लेते हैं भाई कोई दो बिंदु हैं हमारे इस कार्टेशियन प्लेन में, कार्तीय तल में। पहला बिंदु P है और दूसरा बिंदु क्या है, Q है। ठीक है, पहला बिंदु क्या मान लिया हमने, P, और दूसरा बिंदु मान लिया Q।
आगे बात समझ में? अब इसके निर्देशांक मानने होंगे तो निर्देशांक तो कोई फिक्स मान नहीं सकते तो यक्स और वाई के पदों में ही मान लेते हैं। ठीक है? अच्छा दोनों के मानने हैं तो अगर इसके यक्स वाई मान ले तो इसको क्या मान ले? जेड और कुछ? तो देखो यक्स वाई मानते हैं, लेकिन इसको यक्स वन और इसको क्या कर लेते हैं? वाई वन कर लेते हैं। पी के कोऑर्डिनेट क्या कर लिया हमने? एक्स वन और वाई वन। क्यू के कोऑर्डिनेट क्या हो जाएँगे हमारे? एक्स टू और वाई टू। ठीक है? एक्स टू और वाई टू। ये बात समझ में आ गई। हमने कार्तीय तल में कोई दो बिंदु ले लिए जिनके निर्देशांक हमने मान लिए। अब क्या करना है? ध्यान से समझिए। इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी यानी ज्वाइन कर दो इन दोनों बिंदुओं को। यही डिस्टेंस हमें पी क्यू फाइंड करनी है। ठीक है? जरा पी की स्थिति देखो, बिंदु पी के कोऑर्डिनेट कितने हैं? एक्स वन और वाई वन। अगर हम बिंदु पी से यक्स अक्ष पर लंब डालें तो इस लंब की लंबाई क्या होगी? ये लंब किसके समांतर है? हमने क्या बताया था? लंब किसके समांतर आपका? वाई अक्ष के समांतर है। तो वाई अक्ष पर कितनी, वाई अक्ष का निर्देशांक कितना है इसका? वाई वन। यानी इसकी जो डिस्टेंस होगी वो कितनी होगी? वाई वन। मान लेते हैं पी से जो लंब डाला हमने वो यम है, पी एम। ठीक है? अच्छा अब जब इससे हम वाई अक्ष पर लंब डालेंगे, अरे हाँ वाई अक्ष पर लंब डालेंगे तो देखो भाई ये लग तो नहीं रहा है लंब, समझो थोड़ा, लाइन थोड़ी तिरछी हो गई। तो पी यहाँ से जब लंब डालोगे आप, ठीक है, तो ये डिस्टेंस आपकी, ये लाइन जो है किसके समांतर है? एक्स अक्ष के समांतर है, ठीक है। <clears throat> तो इसकी लेंथ कितनी होगी? एक्स वन होगी। इस एक्स वन को हम यहाँ लिखें, क्योंकि ये हमारा क्या बनेगा, एक आयत बनेगा, आयत या वर्ग बनता है, तो एक्स वन हमारा यहाँ भी होगा। बात समझ में आई? आमने सामने की भुजाएं क्या होती हैं? आयत और वर्ग दोनों में ही बराबर होती हैं। और ये कंफर्म फिगर है, या तो ये आयत होगा या तो वर्ग होगा, और दोनों ही सिचुएशन में आमने सामने की भुजा बराबर होगी अगर आयत है, वर्ग है तो चारों भुजा बराबर होगी। ठीक है, फिलहाल वर्ग वाली कंडीशन तो लेकर नहीं चल रहे हैं हम। तो इस लाइन को यहाँ से इरेज कर रहे हैं, आप समझ जाइए कि इसकी पी जो है यक्स अक्ष पर एक्स वन दूरी चला है और वाई अक्ष पर कितनी दूरी चला है, वाई वन। इसी तरह क्यू भी जो होगा वो हमारा यक्स अक्ष पर कितनी दूरी चला है, एक्स टू दूरी चला है। अब देखो इसकी जो एक्स टू दूरी है वो यहाँ से लेकर के मूल बिंदु जीरो को हम, ये हो गया हमारा यहाँ से लेकर एक मिनट, इसको यहाँ से दिखाते हैं कि यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो दूरी है ये एक्स वन है, ठीक है। और फिर यहाँ से लेकर के पूरी दूरी कितनी है, एक्स टू है, कहाँ तक, यहाँ तक, ठीक है। क्यू से जो लंब डाला हमने इसको क्या मान लेते हैं, क्यू एन मान लेते हैं। बात समझ में आ गई इतनी? भाई पी के निर्देशांक कितने हैं, X one comma Y one. निर्देशांक से क्या सूचना मिलती है, पहले वीडियो को देखिए अगर नहीं देखा है तो। सूचना ये मिलती है कि बिंदु P जो है यक्स अक्ष पर एक्स वन दूरी और वाई अक्ष पर वाई वन दूरी, तय किया है। बात समझ में आई? बिंदु P जो है x one, x अक्ष पर x1 दूरी और y अक्ष पर y1 दूरी तय किया है। तो बिंदु P की x अक्ष पर x1 दूरी और y अक्ष पर y1 दूरी को हमने यहाँ पर दर्शा दिया। ठीक है, फिर से Q के कोऑर्डिनेट है x2 comma y two, इसका मतलब Q जो है x अक्ष पर कितनी दूरी, x2 दूरी तय किया है और y अक्ष पर कितनी, y2 दूरी तय किया है टोटल। ठीक है, यहां से लेकर के पूरा यहां तक। समझ गए इस बात को? ठीक है, आगे देखिए अब अब हम क्या करते हैं, इस लेंथ को निकालने के लिए हम एक समकोण त्रिभुज का निर्माण करते हैं और यहां से एक लंब डाल देते हैं, इसको हम L मान लेते हैं। ठीक है, अच्छा जो ये देखो पी एल है, ये पी एल लाइन आपके एम एन के समांतर व उसके बराबर होगी, क्योंकि फिर से देखो ये आपका क्या तैयार हो गया, एक आयत तैयार हो गया ना। क्यों? क्योंकि देखो यहाँ भी 90, यहाँ भी 90, यहाँ पे लंब डाला, यहाँ भी 90, तीन एंगल 90 हो गए, चौथा भी 90 हो जाएगा। ठीक है, अब आमने सामने की भुजा बराबर होंगी या नहीं होंगी, चारों एंगल 90 के है तो स्क्वायर होगा या फिर रेक्टेंगल होगा। आ रही बात समझ में? तो चलो इसकी डिस्टेंस निकालते हैं कितनी होगी। मूल बिंदु से लेकर यहां तक पूरी दूरी x2, मूल बिंदु से यम तक की दूरी x1। अगर यम से यन के बीच की दूरी निकाली जाए तो कितना होगा? भाई हमारे पास एक इतनी बड़ी रस्सी है, ध्यान से समझना, यहां से लेकर के जीरो वाले बिंदु से, मूल बिंदु से लेकर के कहां तक, यन तक इतनी बड़ी लंबी रस्सी है। ठीक है, इस रस्सी को रहने दो। एक और छोटी सी रस्सी इसी के ऊपर रख रखी है हमने, कहां तक, यम तक। एक बड़ी सी रस्सी है हमारे पास और इसके ऊपर हमने एक छोटी सी रस्सी यहां तक रख रखी है। हम आपसे बोलते हैं कि आप हमें सिर्फ इतनी दूरी बताओ, इतनी दूरी कैसे होगी। ये जो बड़ी वाली रस्सी है आपकी मान लेते हैं पाँच मीटर की है, छोटी वाली रस्सी मान लेते हैं दो मीटर की है। हम आपसे पूछ रहे हैं तो ये इतनी दूरी कितनी होगी बताओ। तो आप बोलोगे भाई पूरी दूरी कितनी है, पाँच, और ये वाली दूरी कितनी है, दो। तो इस पूरी दूरी में से जब इसी के ऊपर एकदम सेट करके रखी है तो इसी दो मीटर वाली दूरी को यहाँ से हटा दो आप। ठीक है, तो ये कितनी दूरी बचेगी आपकी, तीन मीटर बचेगा ना टोटल। और ये तीन मीटर आपका आंसर कैसे आएगा, पूरी दूरी थी क्या पाँच मीटर, उसमें से आपने क्या खत्म कर दिया, ये दो मीटर की दूरी घटा दी, यानी पूरी बड़ी वाली दूरी में से वो छोटी दूरी घटा दी तो इतनी दूरी हमें मिल गई। यही शर्त तो हमारी यहाँ लागू हो रही है भाई, मूल बिंदु से यन तक की दूरी कितनी है, x2 है, और मूल बिंदु से यम तक की दूरी कितनी है, x1 है। देखो ये दोनों ही दूरियां एक दूसरे के ओवरलैप हैं, है ना। तो आपको यम से लेकर के यन तक की अगर दूरी निकालनी हो, कहाँ तक? यन तक की, तो क्या होगी? पूरी बड़ी वाली दूरी में से क्या घटा देना है? छोटी वाली घटा देना है। तो बड़ी वाली दूरी कितनी है? एक्स टू है, और छोटी वाली दूरी कितनी है? एक्स वन है। ठीक है, तो ये आ जाएगी आपको यम से यन तक की दूरी। बात समझ में आ गई। इसी तरह से यहाँ वाली दूरी की बात करो, जब ये देखो एक आयत डिक्लेयर हो गया तो ये आपका अगर इतना वाई वन है, आमने सामने की भुजा बराबर होगी। ये अगर x two minus x one है तो पी एल बी कितना होगा? X two minus x one होगा। और ये अगर इतनी दूरी देखो, पी से लेकर यम तक अगर वाई वन दूरी है तो यल से लेकर के यन तक, क्यू से लेकर के यन तक पूरी दूरी वाई टू है। लेकिन अगर यल से यन तक की बात की जाए तो यल से यन तक की दूरी किसके बराबर होगी? पीएम के बराबर होगी ना। भाई देखो आमने सामने की भुजा बराबर होगी। अब पीएम के बराबर क्यूएन तो होगा नहीं, क्योंकि क्यूएन देखो ऊपर जा रहा है। पीएम के बराबर एल एन होगा। आगे बात समझ में? पीएम के बराबर क्या होगा आपका? एल एन होगा। ठीक है, तो अगर एल एन की दूरी ज्ञात करनी है तो एन से लेकर के क्यू तक पूरी दूरी कितनी है? वाई टू बड़ी दूरी है, और फिर ये छोटी दूरी इसमें से निकाल दें। बोलोगे छोटी दूरी तो पता ही नहीं है। ठीक है, तो आप एक काम करो, क्यू एल की लंबाई निकालो ना। आपको कौन सी दूरी पता है? एल से लेकर के एन तक की दूरी तो पता है वाई वन। कहां से आया वाई वन? भाई पी एम बराबर किसके है? एल एन के। देख रहे हो, देखो यहीं से ये रेखा खींची गई यहां तक ना, तो जितनी लंबाई यहां से लेकर यहां तक की है उतनी ही लंबाई यहां से यहां तक की है। ठीक है, तो यहां से यहां तक की लंबाई कितनी हो गई? वाई वन हो गई। अगर आप बात करो कि सिर्फ इतनी लंबाई कितनी होगी, ये छोटी वाली दूरी कितनी होगी बताइए। तो आप बोलोगे पूरी बड़ी दूरी कितनी है? वाई टू है। और किसको निकालना है? इतनी दूरी नहीं चाहिए हमें, सिर्फ इतनी दूरी चाहिए। तो जितनी दूरी की आवश्यकता नहीं उतना माइनस कर दो। तो वाई टू में से क्या माइनस कर दोगे? वाई वन। ठीक है, तो क्यू से लेकर एल तक की जो दूरी आई वो कितना आ गई? Y two minus Y one आ गई। बात समझ में आ गई? अगर यहाँ तक चीज़ें समझ में आई है तो अब चीज़ें बहुत ही आसान बन गई हैं। चूँकि हमारा, चूँकि पी क्यू एल क्या है? एक समकोण त्रिभुज है। क्या है? एक समकोण त्रिभुज है। ठीक है, तो इसमें हम पाइथागोरस प्रमेय यूज कर सकते हैं। पाइथागोरस प्रमेय मतलब कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग। नब्बे अंश के ठीक सामने की भुजा को कर्ण बोलते हैं, यानी पी क्यू क्या है? कर्ण है। तो पी क्यू का स्क्वायर बराबर, किसी को भी लंब आधार मान लो, पी एल का स्क्वायर, ठीक है, हाँ चलो क्यू एल ले लेते हैं, क्यू एल का स्क्वायर प्लस कितना? पी एल का स्क्वायर, किसी का भी ले सकते थे आप। पी क्यू बराबर कितना हो जाएगा? इधर पूरे पर क्या चला जाएगा? अंडर रूट चला जाएगा। क्यू एल, क्यू एल का मान रखो, क्यू एल, क्यू से एल तक की डिस्टेंस कितनी है?
Y two minus Y one. Q L का स्क्वायर था तो इस पूरे का भी क्या होगा, स्क्वायर होगा, प्लस पी एल का मान रखो, पी एल, पी से लेकर एल तक की डिस्टेंस कितनी है, X two minus X one है, उसका भी होल स्क्वायर। ठीक है, तो दो बिंदुओं के बीच की दूरी जो होती है वो इस तरह से इस फार्मूले से आ जाती है। ठीक है, फार्मूले में देखो एक चीज़ है, चाहे आप इन दोनों को कैसा भी लिखो, आप लिख सकते हो कि दो बिंदुओं के बीच की दूरी distance D is equal to कितना होता है, अंडर रूट। ठीक है, क्या होता है, अंडर रूट। यहाँ पर वर्ग प्लस यहाँ पर भी वर्ग। ठीक है, बीच में क्या लिखना है, अंतर लिखना है, किसका, कोटियों का अंतर और किसका अंतर, भुजों का अंतर, यानी जो आपके यक्स अक्ष वाले कोऑर्डिनेट हैं उनका अंतर, चाहे x one minus x two लिखो यहाँ पर, चाहे y two minus y one लिखो। क्यों, क्या x one minus x two, देखिए भाई, क्या x one minus x two का whole square x two minus x one के होल स्क्वायर के बराबर होगा? चलिए देखिए, तो क्या ये दोनों बराबर हैं? आइए देखिए कैसे ये दोनों बराबर हैं, बिल्कुल बराबर हैं। देखिए यहाँ पर एक्स वन माइनस क्या है, एक्स टू, चाहे इस पक्ष में चाहे इस पक्ष में, हम ब्रैकेट होल स्क्वायर ऊपर रहने देते हैं, हम अंदर में माइनस कॉमन ले लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर बड़ा ब्रैकेट यूज़ कर लो। ठीक है, ये ब्रैकेट को जहाँ पर हमने बड़ा ब्रैकेट यूज़ कर लिया, अंदर में क्या था, x one minus x two था, उसमें क्या कर लिया हमने, माइनस कॉमन ले लिया, तो क्या हो जाएगा, ये एक्स वन निगेटिव हो जाएगा और एक्स टू क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। अब देखो अगर माइनस का वर्ग करोगे तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा ना। ठीक है, अंदर में क्या बचेगा, एक्स वन निगेटिव बचेगा, एक्स टू क्या बचेगा, पॉजिटिव बचेगा। तो जो पॉजिटिव है उसको आगे लिख लो, निगेटिव को बाद में लिखो। देखो हो गया ना वही फिर से आपका x two minus x one का होल स्क्वायर आ गया ना। ठीक है, चूंकि देखो अंदर में माइनस कॉमन लोगे और माइनस ऊपर होल स्क्वायर है तो माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। इस वजह से आपका x one minus x two, x two minus x one के क्या है, बराबर है। और इसी तरह y two minus y one भी y one minus y two के भी क्या है, बराबर है। तो यहाँ पर आपका डिस्टेंस डी बराबर हो जाएगा, ठीक है, कोटियों का अंतर, कोटियों का अंतर, ठीक है, कोटियों के, कोटियों का अंतर पूरे का होल स्क्वायर माइनस ओ प्लस कितना, भुजों का अंतर।
अंतर माने समझ रहे हो माइनस ना, चाहे यहाँ पर x one minus x two लिख देना, चाहे x two minus x one लिख देना, और यहाँ पर भी चाहे y two minus y one करना या फिर y one minus y two करना, जैसी आपकी इच्छा वो यहाँ पर यूज कर सकते हो। ठीक है, तो ये हो गया आपका मुख्य फार्मूला। ठीक है, इस फार्मूले को आप नोट कर लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। आगे बात समझ में, इसको नोट कर लीजिए। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन है हमारा, पहला क्वेश्चन है एक्सरसाइज 6.1 हम शुरुआत कर रहे हैं। अब इसका पहला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। बोला माइनस एट कॉमा सिक्स की मूल बिंदु से दूरी ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो मूल बिंदु के निर्देशांक बताइए क्या होते हैं। अगर आपने पहला वीडियो देखा होगा तो आपको ज़रूर पता होगा कि मूल बिंदु क्या होता है। ना तो वो कोई दूरी यक्स पर चलता है ना कोई दूरी वाई पर, लेकिन भाई निर्देशांक है तो लिखना तो ज़रूरी है ही। जब कोई दूरी नहीं चलोगे तो ज़ीरो कामा ज़ीरो। ठीक है, तो मूल बिंदु के जो कोऑर्डिनेट होते हैं वो क्या होते हैं, ज़ीरो कामा ज़ीरो। इसका मतलब ये दो बिंदुओं के बीच की दूरी पूछ रहा है, एक बिंदु दिया गया है दूसरा बिंदु नहीं दिया गया है, उसका नाम बोला गया है कि वो दूसरा बिंदु क्या है, मूल बिंदु है। इसका मतलब इसका कोऑर्डिनेट तो सब लोग जानते हैं, अतः माइनस आठ कामा छः तथा ज़ीरो कामा ज़ीरो के बीच की दूरी, ठीक है, d is equal to क्या हो जाएगा आपका, अंडर रूट, ठीक है, कोटियों का अंतर माइनस ओ कोटियों का अंतर का वर्ग प्लस भुजों के अंतर का वर्ग। तो कोटियां इसकी क्या है, पहले भुज को ही ले लो, भुज क्या है आपके माइनस आठ और क्या है ज़ीरो है, तो माइनस आठ में से क्या घटाया, ज़ीरो घटा दिया। फिर कोट क्या है, छः है और ज़ीरो है, तो छः में से क्या घटाया, ज़ीरो। समझ में आया? पहले देखो हमने यहाँ पर चाहे भुज का अंतर लो चाहे कोटियों का, ठीक है, पहले भुज को रख दिया बाद में कोटि, पहले कोटि को रख दो बाद में, क्योंकि दोनों क्या है प्लस के सिंबल के साथ है ना, कोई अंतर नहीं पड़ने वाला है। ठीक है, कोई फार्मूला वगैरह नहीं याद रखना है, बस याद रखना है कि पहला भुज माइनस दूसरा भुज, यहाँ पर पहली कोटि माइनस दूसरी कोटि।
तो यहाँ पर देखो दोनों हमने क्या, दोनों भुजों को लिख दिया ना, माइनस आठ और ज़ीरो थे, बीच में माइनस लगा दिया। और दूसरा क्या था, हमारी कोट थी सिक्स और ज़ीरो, तो यहाँ पे सिक्स माइनस ज़ीरो कर दिया। तो d is equal to under root रहने दो, पहले अंदर की चीज़ों को सरल करो। माइनस आठ में से ज़ीरो घटाओगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, माइनस आठ ही रहेगा। और माइनस आठ का वर्ग करोगे तो माइनस तो प्लस हो जाएगा, आठ का वर्ग करने से क्या मिलेगा, चौंसठ मिलेगा। प्लस छः में से ज़ीरो घटाओगे तो छः ही रहेगा, और छः का वर्ग करने पर कितना हो जाएगा, थर्टी सिक्स हो जाएगा। और d is equal to कितना हो जाएगा ये हमारा, चौंसठ और छत्तीस कितने हो जाएंगे, हंड्रेड हो जाएंगे। इसका स्क्वायर रूट निकालोगे तो कितना मिल जाएगा आपको, टेन मिल जाएगा, जो हमारा आंसर होगा। बात समझ में आ गई, ठीक है, उम्मीद है चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। प्रश्न नंबर दो है, देखिए दिए गए बिंदुओं के बीच की दूरी ज्ञात करना है। इसमें चार क्वेश्चन है इस बार हमारे पास, ठीक है। तो इन चारों क्वेश्चन में से हम आपको बताएंगे सिर्फ एक क्वेश्चन, और वो कौन सा क्वेश्चन बताएं आपको, साइन वाला बता देते हैं। चलिए तीसरा क्वेश्चन बताते हैं हम आपको, ठीक है, इसको नोट कर लीजिए। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर टू का थर्ड वाला बता रहे हैं, बाकी तीनों चीज़ें आपको खुद लगानी है, ठीक है। कैलकुलेशन करना है और कुछ नहीं है, ठीक है। मैथ में चीज़ें आप तभी समझ पाओगे जब अपने अंदर से डर ख़त्म करोगे, ठीक है। तो चीज़ें सिर्फ कैलकुलेशन है, जोड़ घटाओ गुणा भाग, भिन्नों का जोड़ गुणा घटाओ भाग, यही होगा, और क्या है भाई। चलिए इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी निकालनी है तो डायरेक्ट हम d is equal to लिख रहे हैं अपना फार्मूला, अंडर रूट बना लिया बड़ा सा, एक ब्रैकेट बना लिया, उस ब्रैकेट में दो लोगों को घटाना है, प्लस का सिंबल बनाया, दूसरा ब्रैकेट बड़ा हो गया कुछ ज़्यादा ही, दूसरा ब्रैकेट बनाया, इसमें भी दो लोगों को घटाकर क्या करना, उसका वर्क कर देना है। बस इतनी सी बात करनी है ना। एक बार भुज भुज को ले लो, एक बार कोट कोट को ले लो। तो भुज क्या है आपके पास? ए साइन अल्फ़ा और माइनस ए कॉस अल्फ़ा। तो पहला भुज लिखिए ए साइन अल्फ़ा, ठीक है। अब घटाना है तो माइनस का सिंबल, क्या घटाना है? दूसरा भुज। दूसरा भुज है क्या? माइनस ए कॉस अल्फ़ा है, तो उसके चिन्ह पर जाइए, पहले उसमें भी माइनस है, तो वो माइनस जब यहाँ पर आएगा डबल माइनस हो जाएंगे, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा? प्लस हो जाएगा, और ये क्या होगा आपका? ए कॉस अल्फ़ा, ठीक है। अब इसको हम यहाँ पर ऐसे कर देते हैं, ठीक है। और दूसरे वाले ब्रैकेट में क्या करना है, हमें कोटियों को घटाना है। तो पहली कोटि क्या है? माइनस बी कॉस अल्फा, ठीक है। फिर माइनस का चिन्ह तुरंत लगा दो, क्योंकि ये फार्मूला हमारा मांगता है कि जैसे आपने पहली भुज या पहला कोट लगा उसके तुरंत बाद क्या लगाना है? माइनस लगाना है। फिर अब दूसरी कोटि क्या है इसकी? माइनस बी कॉस अल्फा हो गया। दूसरी कोटि है बी साइन अल्फा, तो इसमें तो देखो माइनस का चिन्ह नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा आपका? बी साइन अल्फा ही हो जाएगा, और इस पूरे का क्या? होल स्क्वायर, ठीक है। पहली लाइन में आराम से चीज़ों को हमने सही सही ढंग से अपने स्थान पर लिखा। अब अपना दिमाग लगाते हैं कि क्या किया जाए इनमें ताकि ये कुछ सरलतम रूप में आ जाएं। देख रहे हैं A sine alpha plus A cos alpha है, ठीक है। अच्छा, ये साइन कॉस टेन ये सब जो चीज़ें हैं आपकी, अभी त्रिकोणमिति आपने नहीं पढ़ी है, उस वजह से थोड़ी सी समस्याएं होंगी, लेकिन सुना ज़रूर होगा सबने, ठीक है। हम थोड़ा सा हिंट दे देते हैं, आप साइन अल्फ़ा कॉस अल्फ़ा इन सबको मान के चलिए कि क्या है अभी आपके लिए, ठीक है। ये त्रिकोणमिति की चीज़ें हैं, तो त्रिकोणमिति चैप्टर तो अभी आगे है, ठीक है। देखते हैं यहाँ पर क्या बनने वाला है आपका, ठीक है।
ठीक है, अभी आप मान के चलिए ये साइन अल्फ़ा और कॉस अल्फ़ा आपके लिए कुछ नहीं है, आप इनको बड़ा सा पी मान लीजिए और क्यू मान लीजिए। ठीक है, त्रिकोणमिति की कोई ज़रूरत नहीं, ये आपके लिए एक चिन्ह है, एक अक्षर है यहाँ पर। जैसे आप एक्स वाई मानते हो ना, तो उनको एक्स वाई मान लो, ठीक है, और कुछ नहीं है वो। आगे बात समझ में, उनका कोई यूज़ नहीं करना है। तो चलिए, आप इससे बिल्कुल भी मत डरिए। A sine alpha plus A cos alpha है, पहले तो होल स्क्वायर है, होल स्क्वायर छोड़ो, पहले अंदर में आओ। आप दोनों के पास ए ए है, तो दोनों का ए हम यहाँ किनारे ले लेते हैं कॉमन, ठीक है। अब आप बोलोगे पूरे के ऊपर वर्ग था, तो अगर ये वर्ग खत्म करोगे तो आप अंदर की जो जो चीज़ सब पर वर्ग आएगा, क्योंकि प्लस है। देखो चीज़ें क्या होगी आपकी, ए बाहर हो जाएगा और ब्रैकेट में क्या हो जाएगा आपका, sine alpha plus cos alpha, ठीक है। ये अभी किसकी बात चल रही है, ब्रैकेट के अंदर की बात चल रही है। हमने होल स्क्वायर को होल स्क्वायर रहने दिया, हम अंदर गए ब्रैकेट के और यहाँ से हमें ए ए दोनों पदों में दिखाई दिया, दोनों पदों से ए को हमने कॉमन लेकर के अलग कर दिया, बचा यहाँ पर sine alpha plus cos alpha. अगले भी पद में हम यही कुछ काम करने वाले हैं। हमें यहाँ पर बी बी दोनों पदों में दिखाई दे रहा है, उसके साथ साथ दोनों में माइनस भी दिख रहा है, तो हमने माइनस बी को आगे लिया और बचा क्या फिर आपका, cos alpha plus sine alpha और पूरे का होल स्क्वायर। बात समझ में आ गई इतनी, ठीक है। अच्छा अगली लाइन तब देखिए, अब जब इस वर्ग को हटाओगे, जैसे हमने बोला अगर आप a प्लस बी का होल स्क्वायर कर रहे हो, तो अगर आप इस स्क्वायर को हटाओगे तो ये a square plus b square तो होगा नहीं कि अंदर वाली दो चीज़ें दोनों का वर्ग हो जाए। यहाँ पर फार्मूला अप्लाई होगा, ठीक है। हमारी जो संख्या है a प्लस बी का whole square, a square plus b square plus two a b होगा। लेकिन अगर ए गुणे बी ऐसे लिखा गया हो और बाहर होल स्क्वायर हो, फिर क्या करोगे आप? क्या यहाँ पर कोई फार्मूला अप्लाई होगा? नहीं। अगर चीज़ें गुणा के साथ में है तो वो पूरा एक पद माना जाता है, ठीक है। जब अकेला पद हो तो वहाँ पर कोई फार्मूला यूज नहीं होगा।
अंदर जो भी लोग हैं उन सबका क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा, ए स्क्वायर गुणे बी स्क्वायर। ठीक है, तो हमारे अंदर में कितने पद हैं, पूरा एक ही पद है। इस छोटे वाले ब्रैकेट के अंदर दो पद हैं, लेकिन इस मझले ब्रैकेट के अंदर कितने पद हैं, पूरा का पूरा एक पद है, क्योंकि क्या क्या है, ए है और एक ब्रैकेट है। तो किसी ब्रैकेट और ब्रैकेट के बाहर कोई संख्या अक्षर कुछ भी लिखा गया, उसके बीच में कोई सिंबल नहीं है, तो यहाँ पर क्या सिंबल है, अब प्लस का मानोगे क्या, इन दोनों के बीच में क्या रिलेशन है, मल्टीप्लाई का रिलेशन है। ठीक है, तो ये हमारे लिए क्या है, पूरा का पूरा एक पद है। और जब इस पूरे पर होल स्क्वायर है, इसका होल स्क्वायर हम आसानी से खोल सकते हैं। ठीक है, इस ब्रैकेट पर भी होल स्क्वायर आ जाएगा और इस पर भी होल स्क्वायर आएगा, क्योंकि ये दो ही चीज़ें थी इसमें। समझ में आ गया ये बात ना। तो देखिए यहाँ पर इसका होल स्क्वायर यहाँ से ख़त्म करेंगे तो ए का स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, और ये जो ब्रैकेट है इसका भी होल स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि इन पे तो दो पद हैं अंदर में। ठीक है, तो इनके लिए तो हम साइन स्क्वायर अल्फा या कॉस स्क्वायर अल्फा लिख नहीं सकते, इस पूरे पर होल स्क्वायर हो गया। ठीक है, तो यहाँ पर भी वही प्रक्रिया होने वाली है, इस माइनस बी का भी वर्ग हो जाएगा और इसका भी वर्ग हो जाएगा ब्रैकेट का, तो प्लस लगा दिया, माइनस बी का भी वर्ग इंटू कितना, अच्छा cos alpha plus sine alpha या sine alpha plus cos alpha, बात तो एक ही है, दोनों प्लस में है। आप पूछोगे क्यों ये नई चीज़ क्यों दिमाग में आई, इसको देखकर थोड़ा हम दोनों को सेम सेम करने चाह रहे हैं, क्योंकि आप भी sine alpha plus cos alpha हो तो तुम भी sine alpha plus cos alpha हो जाओ, थोड़ा देखने में अच्छे लगोगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए ए का स्क्वायर, एक चीज़ और दिख रही है आपके पास, इस अंडर रूट के अंदर कितने पद हैं ये बताइए, पदों की संख्या क्या है, सोचिए अंडर रूट के अंदर कितने पद हैं, जवाब दीजिए अपनी सब। आ गया जवाब सबका। देखिए उत्तर होगा दो पद हैं। कितने लोगों का सही है चेक कीजिए खुद। पहला पद यहां से यहां तक जो प्लस चिन्ह के साथ अलग हुआ है, दूसरा पद यहां से यहां तक, दो ही तो पद हैं। ठीक है, बात समझ में आई। अगर इस छोटे वाले ब्रैकेट के अंदर पूछोगे, इसके अंदर दो पद हैं, यहां भी दो पद हैं। ठीक है, हम अभी पूरे अंडर रूट में बढ़ रहे हैं। अगर इसे हमने बोला हमने कितने पद लिखे? आप बोलोगे एक, दो, तीन, चार पद लिखे। अब बताओ कितने पद लिखे? एक पद लिखा, क्योंकि सारी चीजें ब्रैकेट के अंदर क्लोज हो गई। अब जनरली आप पूछते हो कितने पद है तो एक पद है। आप पूछोगे ब्रैकेट के अंदर कितने पद हैं, जब अंदर जाएंगे तब ना दिखाई देंगे चारों पद। अभी तो हमारे लिए क्या है, ये सारी वस्तुओं के लिए एक थैला आ गया, थैले में पैक हो गए, तो अब तो हमारे पास क्या है, एक वस्तु, हमें क्या पता थैले के अंदर क्या क्या है। आप पूछो उसके अंदर क्या क्या है तब बताएंगे हम ना। तो ये पूरा का पूरा मैटर क्या है हमारे इस अंडर रूट के अंदर हमारे पास दो पद हैं और इन दोनों पदों के पास एक ऐसी चीज है जो सेम सेम है। क्या? ये bracket sine alpha plus cos alpha का whole square, sine alpha plus cos alpha का होल स्क्वायर। तो जब आप दोनों पदों के पास कोई समान चीज है तो दोनों से हम उस चीज को कॉमन ले सकते हैं। क्या कॉमन लेंगे? वही ब्रैकेट पूरा। क्या bracket? Sine alpha plus cos alpha का होल स्क्वायर कॉमन ले लिया हमने, ठीक है। अब जो कुछ भी बचा एक ब्रैकेट अलग से लो, उस ब्रैकेट में पैक करते चले जाओ। भाई पहले वाले पद में से ये पूरा ब्रैकेट चला गया, क्या बचा? ए स्क्वायर बचा। दूसरे वाले में से वो पूरा ब्रैकेट चला गया, क्या बचा? माइनस बी का स्क्वायर बचा। माइनस का अगर हम वर्ग कर दें तो क्या हो जाएगा? प्लस। तो सिंपली यहां पर लिख सकते हैं बी स्क्वायर नहीं बी स्क्वायर, हाँ बिल्कुल बी स्क्वायर, ठीक है। इतनी सी बात समझ में आ गई। क्वेश्चन थोड़ा थोड़ा छोटा हो रहा है, ठीक है, मतलब आंसर आने वाला है। अच्छा, अंडर रूट के अंदर अगर हम एक्स स्क्वायर लिख दें तो आप इसका आंसर क्या बताओगे? एक्स बताओगे ना, बोलो। अच्छा, इसी के साथ अगर हम वाई स्क्वायर भी लगा दें गुणे में, तब उत्तर क्या बताओगे आप? बोलोगे एक्स वाई। लेकिन अगर इस गुणे की जगह पर प्लस लगा दें तो क्या एक्स प्लस वाई जवाब सही होगा? बिल्कुल गलत होगा, ठीक है। अगर चीज़ें यहाँ पर प्लस चिन्ह के साथ हैं तो इतना इसका मतलब ये है, ये ऐसी चीज़ें जो जुड़ नहीं सकती हैं, ठीक है। तो ये प्लस चिन्ह के साथ है, जुड़ नहीं सकती हैं, तो ये इसी तरह रहेंगी, कभी ये अलग नहीं होने वाली हैं, ठीक है। जब गुणे का संबंध, क्योंकि देखो दो पद हैं, अब अंडर रूट का मतलब ये भी तो कोई घात होती है, इसको भी किसी नियम से हटाना होगा। बात समझ में आ गई ना। अगर गुणा का संबंध है तो सारी चीज़ें अगर वर्ग में हैं तो उनका वर्गमूल निकलता चला जाता है, लेकिन प्लस या माइनस चिन्ह के साथ हैं तो उनका वर्गमूल नहीं निकलता है। तो बताओ अंडर रूट के अंदर क्या दो पद हैं कि एक पद है? ये भी ब्रैकेट, ये भी ब्रैकेट, और दोनों ब्रैकेट के बीच में क्या संबंध है? प्लस माइनस का कोई है? नहीं है। किसका है? गुणे का है। इसका मतलब अब अंडर रूट के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक पद है, ठीक है। और इस एक पद में ये जो हमारा पहला वाला मैटर है, इस मैटर का क्या है? स्क्वायर है, इसका स्क्वायर नहीं है। यहाँ पर अलग अलग स्क्वायर है, लेकिन ए स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर ये दोनों आपस में गुणा में नहीं है। अगर ये गुणा में होते तो इनका भी वर्गमूल हम निकाल लेते। ये दोनों जुड़ रहे हैं तो जुड़ लो जब तक जुड़ पाओ तुम, जब जुड़ हो जाना तब बताना, तब हम तुम्हारा वर्गमूल निकालेंगे, ठीक है। ये कभी जुड़ ही नहीं पाएंगे, तो इसका मतलब इनका कभी वर्गमूल से बाहर हम इनको लेंगे भी नहीं।
आगे बात समझ में? और ये दोनों क्या हैं, अंदर तो जुड़ रहे हैं लेकिन इस पूरे पर होल स्क्वायर है। और यही अगर यहाँ पर होल स्क्वायर ना हो करके यहाँ होता तो ये होल स्क्वायर इनके जुड़ने का वेट नहीं करता, वो अंडर रूट से खत्म हो जाता, ठीक है। लेकिन होल स्क्वायर यहाँ पर ना लग करके कहाँ पर है, स्वयं इन दोनों पर है, इस वजह से इनका वर्गमूल नहीं निकलेगा। तो क्या आ जाएगा आपका, अंडर रूट से बाहर क्या होगा, sine alpha plus cos alpha. Under root के अंदर क्या बचेगा, जो अंडर रूट से बाहर उसे पहले लिख लेते हैं क्या, sine alpha plus cos alpha. Whole square कहाँ गया, उसी का तो हमने कुर्बानी दी तब जाकर अंडर रूट से बाहर आए। अब अंडर रूट के अंदर बचा क्या, क्या छोड़े हो, A square plus B square. This is our answer, ठीक है, नोट इट। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन। दिया गया है, तीन बिंदु हैं आपके पास, चार कामा दो, सात कामा पाँच और नौ कामा सात। बोल रहे हैं ये दर्शा कर बताइए, ये सिद्ध कीजिए कि क्या इन तीन बिंदुओं से किसी त्रिभुज का निर्माण हो सकता है। तो भाई किसी त्रिभुज का निर्माण तो तीन ही बिंदुओं से तो होता है, ठीक है। तो ऐसी इन बिंदुओं में क्या विशेषता नहीं है, ये बिंदु है ना, अगर ये बिंदु हैं तो बिल्कुल ये तीन बिंदु होंगे, तो तीनों बिंदुओं को हम यहाँ पर मिलाएंगे तो त्रिभुज बनेगा। फिर आप ऐसा क्यों बात बोल रहे हो कि हम कैसे दर्शाएं कि इन तीन बिंदुओं से त्रिभुज का निर्माण होगा कि नहीं होगा? बात तो हंड्रेड परसेंट सही है, ठीक है। अच्छा ये बताइए, अगर ये तीनों बिंदु हमने यहाँ पर लिख दिए और आपने भी बोला भाई त्रिभुज बन रहा है, अगर इन तीनों बिंदुओं को हम यहाँ पर एक ही रेखा में लिख दें तो बताइए त्रिभुज का निर्माण होगा? कैसे होगा? अगर तीनों बिंदु संरेख हैं तो भी त्रिभुज का निर्माण नहीं होगा। एक और पॉइंट बताइए, कक्षा दस में हमने पढ़ा था, अरे सॉरी कक्षा दस का तो पढ़ ही रहे हैं, कक्षा नौ में हमने आपको बताई थी एक बात कि किसी त्रिभुज की दो भुजाओं का योग जो है वो तीसरी भुजा से क्या होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए। ये बात समझ में आई थी कि किन्हीं दो भुजाओं का योग, जैसे कोई त्रिभुज था ए बी सी, तो हमने बोला था कि A B plus B C is greater than क्या ए सी, ये बोला था ना कि किन्हीं दो भुजाओं का। इसी तरीके से दो स्टेप और लिख सकते हो अभी आप, क्या कि A C plus B C is greater than किससे, ए बी और क्या भाई A C plus A B is greater than B C ठीक है? तो कोई भी दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से क्या होना चाहिए? बड़ा होना चाहिए। अगर त्रिभुज की तीनों भुजाएँ इन शर्तों का पालन करती हैं तो ही इस त्रिभुज का निर्माण संभव है। इसका मतलब एक एग्जाम्पल लेते हैं। अगर कोई हम दो भुजा ऐसी ले लें, मान लो एक ले लिया हमने तीन, दूसरी ले ली पाँच तो इन दो भुजाओं का योगफल कितना है? आठ है। दो भुजाओं का योगफल किससे बड़ा होना चाहिए? तीसरी वाली भुजा से बड़ा होना चाहिए। अगर हम तीसरी भुजा को नौ लेते हैं, अब समझिए अब क्या हो गया? क्या तीन सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर और नौ सेंटीमीटर, तीन भुजाओं की लंबाई हम दे रहे हैं आपको। आप बताइए क्या इनसे त्रिभुज का निर्माण होगा? त्रिभुज बन सकता है? तो आप बोलोगे एक तीन सेंटीमीटर की रेखा खींच लो, एक पाँच सेंटीमीटर की खींच लो और एक नौ सेंटीमीटर की खींच लो, बन गया त्रिभुज। ऐसे थोड़ी बनता है। आप कंपास उठाओ, ठीक है, ज्योमेट्री बॉक्स रेडी करो और ज़रा इसकी प्रैक्टिस करके देखना। इसकी प्रैक्टिस कक्षा नाइन्थ में आपने कर ली थी, ठीक है, वहाँ से चीज़ों को हमने बड़े अच्छे ढंग से आपको बताया था कि क्यों संभव नहीं है, ठीक है। आप इसकी देखिए, इसका जो प्रूफ है वो आप ज्यामिति के तरीके से ही कर पाओगे, रचना के माध्यम से ही चीज़ों को आप समझ पाओगे, ठीक है। जब आप तीन सेंटीमीटर की कोई लाइन ड्रॉ करोगे पहले, ठीक है, किसी को बेस बना लिया, मान लेते हैं नौ वाले को ही बेस बना लिया जो बड़ा है, मान लेते हैं ये नौ सेंटीमीटर की लाइन आपने ड्रॉ कर ली, फिर इस पर क्या करोगे आप, एक तीन सेंटीमीटर का आर्क लगाओगे, फिर क्या लगाओगे, एक पाँच सेंटीमीटर का आर्क लगाओगे। तो ये दोनों आर्क जब, ठीक है, ये दोनों आर्क ऐसे होंगे कि दोनों आर्क एक दूसरे को कभी प्रच्छेद ही नहीं करेंगे, इंटरसेक्ट नहीं करेंगे। और जब इंटरसेक्ट नहीं करेंगे तो आपको वो पॉइंट मिलेगा नहीं जिससे आप इसको ज्वाइन करना चाहते थे, ठीक है। दोनों आर्क एक दूसरे को प्रच्छेद कब करते, जब पाँच और तीन इन दोनों का योगफल किससे बड़ा होता, नौ से बड़ा होता, ठीक है। आप ऐसा समझो भाई, यहाँ पर एक रस्सी बांध लो, ठीक है, नौ सेंटीमीटर की रस्सी ले लिया आपने, अब एक रस्सी दोनों कोनों से बांध लो, कौन कौन सी, एक तीन सेंटीमीटर वाली, एक पांच सेंटीमीटर वाली, तो तीन सेंटीमीटर वाली को फैला दो इस पर और पांच सेंटीमीटर को इधर से फैला दो, क्या दोनों एक दूसरे को टच कर रही हैं कहीं पर? और उन दोनों रस्सियों के किनारों को लेकर के ऐसे ऐसे गोल गोल घुमाओ, ठीक है, चारों तरफ राउंडिंग लगाओ, क्या दोनों एक दूसरे को टच करेंगी कभी? है संभावना? इम्पॉसिबल ना। जब तक टच नहीं करेंगे तो हमें इनका इंटरसेक्शन पॉइंट, वो प्रच्छेद बिंदु मिलेगा कहाँ जिस पर हम अपने त्रिभुज का निर्माण करेंगे। चीजें स्पष्ट हो चुकी हैं। फिर से लौटते हैं अपने टॉपिक पर। कई सारे पॉइंट हमारे पास हैं, हम इस पॉइंट का यूज करते हैं यहाँ पर, ठीक है, कि किसी त्रिभुज की अगर किन्हीं दो भुजाओं का योग तीसरी से बड़ा आ जाता है, ठीक है, तो वो त्रिभुज क्या हो जाएगा हमारा, वो त्रिभुज की जो भुजाएं दी गई हैं वो क्या हैं, उन भुजाओं का प्रयोग करके हम त्रिभुज का निर्माण कर सकते हैं। आगे बात समझ में? तो देखिए अब भुजाएं कैसे प्राप्त हो, हमें भुजा तो दी नहीं गई है, बिंदु दी गई है, लेकिन बिंदुओं के माध्यम से तो हम भुजाएं ज्ञात ही कर सकते हैं, ठीक है।
हम मान लेते हैं कोई त्रिभुज है हमारा, ठीक है, इसको ए बना लेते हैं, इसको बी बना लेते हैं, इसको सी बना लेते हैं। तो ए के कोऑर्डिनेट कितने हैं? चार कामा दो, ठीक है। बी के कोऑर्डिनेट कितने हैं? सात कामा पाँच। सी के कोऑर्डिनेट कितने हैं? नौ कामा सात, ठीक है। तो आप क्या निकालो सबसे पहले? ए बी निकालो, फिर बी सी निकालो, फिर ए सी निकालो। निकाल लोगे ना दो बिंदुओं के बीच की दूरी, ए और बी के बीच की दूरी, ठीक है। चार माइनस सात का होल स्क्वायर प्लस दो माइनस पाँच का होल स्क्वायर, दोनों को जोड़कर वर्गमूल निकालना है। इसी तरह से बी सी भी निकल जाएगा, सात माइनस नौ, पाँच माइनस सात, ठीक है, ए सी निकल जाएगा। तो तीनों भुजाओं की लंबाई निकाल लोगे आप ना, और तीनों भुजाओं की लंबाई जब निकालोगे, ऐसा तो नहीं है यक्स या वाई के पदों में आएगा, मान तो कंफर्म होगा क्योंकि संख्याएं दी गई हैं हमें, ठीक है। जब मान कंफर्म होगा तो आप चेक करना कि कोई भी दो भुजा जोड़ने पर, ए बी में बी सी जोड़ने पर क्या वो ए सी से बड़ी हो रही है, ठीक है। फिर क्या बी सी में ए सी को जोड़ने पर वो तीसरी भुजा ए बी से बड़ी हो रही है, फिर क्या ए बी में ए सी जोड़ने पर वो बी सी से बड़ी हो रही है। यानी दो भुजाओं का योगफल हमेशा तीसरी भुजा से बड़ा हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर वो इन शर्तों का पालन कर रही होंगी तो इसका मतलब क्या हुआ, इन दिए गए निर्देशांकों से किसी त्रिभुज का निर्माण संभव है। बात समझ में आ गई? क्या आप इस क्वेश्चन को कर लोगे? हमें उम्मीद है कि आप कर लोगे, ठीक है। इसलिए इस क्वेश्चन को हम यहाँ पर कंप्लीट नहीं कर रहे हैं। आपको ए बी निकालना है, बी सी निकालना है और क्या करना है, ए सी निकालना है। फिर इन तीनों को इस सिस्टम पर फॉलो करना है, ठीक है, अप्लाई करना है यहाँ पर, ठीक है। ए बी में बी सी जोड़ देना है और उसको ए सी से बड़ा दिखाना है। फिर बी सी में ए सी को जोड़कर ए बी से बड़ा दिखाना है, ए बी में ए सी जोड़कर बी सी से बड़ा दिखाना है। और हर बार अगर ये चीज़ें सेट हो गई, हमेशा ये दोनों जोड़ने पर इस तीसरी वाली भुजा से बड़े आ रहे होंगे, तो लिख देंगे आप अतः त्रिभुज का निर्माण संभव है। अतः दिए गए निर्देशांकों के प्रयोग द्वारा त्रिभुज का निर्माण संभव है, ठीक है। नहीं आएगा तो फिर से आप ग्रुप में कमेंट्स करना, हम फिर से इस क्वेश्चन को रिवाइज करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर तीन आप सॉल्व कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर चार है, यदि बिंदुओं P, A और B से क्या है समान दूरी पर हो तो सिद्ध कीजिए थ्री एक्स बराबर टू आई के, ठीक है। आइए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। इसको नोट कर लीजिए, इतना कंप्लीट कीजिएगा।
आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। कहने एक बिंदु P है, इसके कोऑर्डिनेट हैं x कामा वाई। ये जो बिंदु P है, ये P बिंदु A और B से A कहीं स्थित होगा, B भी कहीं ना कहीं स्थित होगा, ठीक है। हो सकता है इसी की सीध में हो, इसके ऊपर नीचे दाएं बाएं कहीं भी हो, वो स्थित तो हमें नहीं पता। लेकिन एक बात बता रहा है कि P जो है वो A से ही उतनी दूरी पर है, A से जितनी दूरी पर है P B से भी उतनी दूरी पर है, यानी ये दोनों दूरियां आपस में क्या हैं, बराबर हैं। यही भाषा बोल रहा है ना, कह रहा है यदि बिंदुओं P A, यदि बिंदुओं P, बिंदुओं, यदि बिंदुओं P, गलत दिया है भाषा यहाँ पर, या यदि बिंदु होना चाहिए भाई, एक ही बिंदु तो बता रहे हो आप, कई बिंदु तो बता नहीं रहे हो। यदि बिंदु P x कामा वाई बिंदुओं A पाँच कामा एक और एक कामा पाँच, B के कोऑर्डिनेट एक कामा पाँच से समान दूरी पर हो, तो सिद्ध कीजिए three x equal to two y. भाई वही तो बात हुई ना, यदि P बिंदु क्या हो, A से और B से क्या हो, समान दूरी पर हो, यानी P से लेकर के A तक की दूरी क्या होगी, पी ए, P से B तक की दूरी क्या होगी, पी बी होगी। ये दोनों दूरियां आपस में क्या हैं, समान हैं, ठीक है। यही तो बोल रहे हो आप, P अगर A और B से समान दूरी पर है, इसका मतलब पी ए बराबर किसके, पी बी के। और ये हमारा गिवन पॉइंट है, हमें प्रूव प्रूव नहीं करना है। आप खुद ही तो बोल रहे हो, क्वेश्चन में खुद ही तो बोल रहा है कि यदि P क्या इन दोनों से समान दूरी पर है तो सिद्ध ये करना है, इस पर दिमाग लगाना है। ये तो हमारे पास गिवन पॉइंट हो गया कि पी ए बराबर होगा किसके, पी बी के। तो जरा पी ए और पी बी को बराबर कर दो, अपने आप उतना ही आ जाएगा, प्रूव हो जाएगा। पी ए की वैल्यू निकालो, P A equal to under root लगा दिया, बॉक्स बना लिया, भुज को घटाओगे कि कोटि को? भुज पहले होता है, पहले भुजी को घटाओ। किसके किसके भुज को? पी के भुज को और ए के भुज को। पी का भुज एक्स माइनस लगाओ, ए का भुज पाँच, होल स्क्वायर करो, प्लस लगाओ, दूसरा ब्रैकेट स्टार्ट करो। अब किसकी? कोटियों की बारी है। पी की कोटि वाई, ए की कोटि वन, होल स्क्वायर। ठीक है, निकल गया पी ए। क्या करो, इधर अंडर रूट है, हमें पता है भाई एक्स वाई के मैटर में है तो अंडर रूट से बाहर तो निकलेंगे नहीं। एक काम करो, क्या कर लो, चलो कोई बात नहीं, पी ए को रहने दो ऐसे, एक लाइन और हल कर लो। पी ए बराबर अंडर रूट के अंदर एक्स माइनस फाइव का होल स्क्वायर और वाई माइनस वन का होल स्क्वायर। तो होल स्क्वायर तो भाई ओपन करना ही पड़ेगा, और क्या ऑप्शन हमारे पास। तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा, A square plus B square, B है फाइव, पच्चीस हो जाएगा, माइनस टू ए बी, ए गुड़े बी, तो पाँच गुड़े दो कितना हो जाएगा, दस x plus Y minus one का होल स्क्वायर ओपन कर लो, वाई स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर माइनस कितना, टू ए बी, यानी टू वाई हो जाएगा। ठीक है, कुछ भी कटने पिटने वाला नहीं है, ऐसे पड़े रहने दो पी ए को। चलो पी बी निकालो, ब्रैकेट पी के, पी का भुज माइनस बी का भुज, पी का भुज कितना है, एक्स ही है, बी का कितना है, वन है, होल स्क्वायर प्लस कोड कितनी है पी की, वाई, बी की कोड कितनी है, फाइव का होल स्क्वायर। ठीक है, इसका भी ओपन कर लो एक बार, एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर क्या होगा, A square plus B square minus कितना, टू एक्स प्लस यहाँ पर वाई स्क्वायर प्लस पच्चीस माइनस पाँच दूना दस एक्स। ठीक है, ये किसकी वैल्यू आ गई, पी बी की। चूंकि पी ए बराबर है किसके, पी बी के, कैसे पता, ज्ञात है, गिवन पॉइंट, हमें ये तो क्वेश्चन में दिया गया है कि पी ए किसके बराबर है, पी बी के बराबर है। तो पी ए भाई तुम्हारी वैल्यू क्या है, अंडर रूट में है। अच्छा, अगर पी ए बराबर पी बी है, वर्क करना है तभी तो अंडर रूट खत्म होना है, चलो लिख ही लेते हैं तभी वर्क करते हैं। अंडर रूट में क्या, देखो यहाँ पर चीज़ें थोड़ी लंबी हो रही हैं, चीज़ें और शॉर्टकट में कैसे हो सकती थी। जैसे ही आपने देखा कि भाई कहीं पर लिखा हुआ है P is equal to under root x, तो इसका अंडर रूट आप इधर लाओगे या दोनों पक्षों का वर्ग वाला समझ लो, इधर क्या हो जाएगा, P square is equal to किसके, एक्स के। ठीक है, ठीक है, यही बात है ना। तो इसको हम क्या कर रहे हैं, इसका पूरा अंडर रूट जो पी ए पर है, ये पूरा अंडर रूट हम उठा करके किधर ले आते हैं, पी ए पर ले आते हैं। तो पी ए का क्या हो जाएगा, ये स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, और इसी तरह से जो लास्ट में पी बी की वैल्यू निकाले हैं, इस पी बी की वैल्यू को भी क्या करते हैं, स्क्वायर में चेंज कर देते हैं। ठीक है, बोलोगे ऐसा क्यों, हमें तो पी ए बराबर पी बी दिया गया था, आपने पी ए स्क्वायर और पी बी स्क्वायर का मान निकाल लिया, तो क्या हो गया, पी ए अगर पी बी के बराबर है तो दोनों का अगर वर्क कर दोगे तो पी ए स्क्वायर बराबर किसके, पी बी स्क्वायर, ये भी तो बराबर होगा। भाई अगर यक्स वाई के बराबर है, दोनों बराबर बराबर हैं, तो यक्स का वर्ग कर दोगे और वाई का वर्ग कर दोगे तो इनके वर्ग किए गए मान भी तो आपस में बराबर हैं। यक्स का मान अगर पाँच तो वाई का मान पाँच, तभी तो बराबर होगा। इसका पाँच का वर्ग करो कितना आएगा, पच्चीस, इधर भी पाँच का वर्ग करो कितना आएगा। ये दो संख्याएं अगर बराबर हैं तो उनके वर्ग भी आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। तो अगर पी ए और पी बी बराबर थे तो पी ए स्क्वायर और पी बी स्क्वायर भी आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। इन दोनों के मान यहाँ से उठाकर रख दो। पी ए स्क्वायर का मान कितना है भाई, एक्स स्क्वायर प्लस पच्चीस माइनस दस x minus plus y square plus one minus two y. ये पी ए की वैल्यू होगी, ओ सॉरी पी ए स्क्वायर की। पी बी स्क्वायर की वैल्यू क्या है, x square plus one minus two x plus y square plus twenty five minus ten x. ठीक है, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर ख़त्म, वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर ख़त्म, पच्चीस प्लस का है, यहाँ भी पच्चीस प्लस का है, ख़त्म, माइनस का दस एक्स माइनस का दस एक्स। ठीक है, और क्या बच रहा है भाई, प्लस वन प्लस वन बचा क्या, माइनस टू वाई, और उधर क्या बचा, माइनस टू एक्स।
चलिए देखिए, चीज़ें तो कट गई। देखिए, एक गलती हो गई है। क्या गलती हुई है? यहाँ पर देखिए, x माइनस वन का जब होल स्क्वायर ओपन किया हमने तो क्या आया? X square plus one minus two x आया। इतनी बात ठीक है। फिर जब y माइनस फाइव का होल स्क्वायर किया तो वाई स्क्वायर प्लस पच्चीस यानी पाँच के स्क्वायर यानी पच्चीस हो जाएगा। फिर माइनस कितना? पाँच दुनाई दस, माइनस दस वाई आएगा, यहाँ पर दस एक्स लिख उठा है, ठीक है। इसी वजह से वो चीज़ें वहाँ पर कट गई। तो यहाँ पर दस एक्स ना होकर के क्या हो जाएगा? दस वाई हो जाएगा, ठीक है। तो दस एक्स जो यहाँ कट गया दोनों तरफ दस एक्स दस एक्स हो करके, ये अब क्या होगा? कटेगा नहीं, ठीक है।
चलिए देखिए, काफ़ी समय लग गया। समय इस वजह से लग गया कि चीज़ें क्या है हमारी, जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन में मिस्टेक है, जो प्रूविंग पॉइंट है हमारा three x is equal to two y, ये प्रूविंग पॉइंट नहीं होगा। प्रूविंग पॉइंट होगा हमारा x is equal to y, ठीक है। इसको दो बार और लगाया क्वेश्चन को हमने, तो अब जाकर क्लियर हमेशा बार बार यही चीज़ें प्रूव हो रही हैं। Three x is equal to two y नहीं आ रहा है, ठीक है। और सबसे अच्छा प्रमाण ये मिल गया कि बगल में आप एक एग्जाम्पल देखोगे है आपका, एग्जाम्पल है आपका एग्जाम्पल नंबर फाइव है, ठीक है। इसी के पिछले एक सौ बासठ नंबर पेज पे एग्जाम्पल नंबर फाइव है, यहाँ प्रकार सेकंड करके दिया गया है अरिहंत वाली बुक में। तो उसमें एकदम सेम टू सेम ये एग्जाम्पल ही दिया गया है, ठीक है। वहाँ भी चीज़ों को प्रूव किया गया एक्स बराबर वाई, ठीक है। तभी इतना टाइम इस पर लगा कि ये three x is equal to two y something कैसे आएगा, ठीक है। तो देखो बचा क्या यहाँ पर, अब माइनस दस एक्स इधर है, इधर क्या है माइनस टू वाई है, और इस तरफ में क्या क्या बच रहे हैं, माइनस टू एक्स और माइनस दस वाई। वाई के पास वाई वाली चीज़ों को, एक्स के पास एक्स वाली चीज़ों को, तो माइनस टू वाई और देखो माइनस का दस वाई इधर आएगा क्या हो जाएगा, प्लस का दस वाई हो जाएगा, उसको पहले लिख लो। इधर क्या है माइनस का दस एक्स इधर जाकर क्या हो जाएगा प्लस दस एक्स, और ये टू एक्स तो पहले से, दस वाई में से दो वाई गया आठ वाई, दस एक्स में से टू एक्स गया आठ एक्स, आठ आठ से कैंसिल हो गया, क्या हो गया आपका एक्स बराबर वाई आ गया ना, एक्स बराबर वाई आ गया और यही प्रूव हो गया। आगे बात समझ में? तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर फोर हमारा सॉल्व हुआ, ठीक है। अब आगे की जो क्वेश्चन है, ठीक है, काफ़ी टाइम हो चुका है, तो आगे की जो क्वेश्चन है उसके लिए अगला वीडियो बनाएंगे हम, उस वीडियो में कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तब तक जो चीज़ों को आप अब तक आपने चीज़ों को समझा है उनको समझिए, उनको आराम से देखिए, ठीक है। ना समझ में आए तो ग्रुप में कमेंट्स कीजिए, और भाई वीडियो को जब यूट्यूब पर देखते हो तो लाइक कर दिया करो, आपसे बार बार चीज़ें कही जा रही हैं, ठीक है। ठीक है, फिर आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नए सवालों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।